सिर्फ पाँच मिनट में हम ब्रेड से बनाएँगे बहुत ही टेस्टी टिफ़िन recipe, जिसे बच्चे देखते ही खुश हो जाएँगे। रोज़ रोज़ यही बनवाने की जिद करेंगे। तो चलिए बनाते हैं। इस recipe को बनाने के लिए हमने ली है ब्रेड। मैंने यहाँ पर वाइट ब्रेड ली है, आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड या मल्टीग्रेन आटे वाली जो ब्रेड आती है कोई सी भी ब्रेड ले सकते हैं। ब्रेड की एक स्लाइस लेंगे और इस तरह से इसमें कट लगाएँगे। ये देखिए, वीडियो को ध्यान से देखिएगा, चारों तरफ से इसमें ऐसे कट लगा देना है और इससे बहुत ही बढ़िया एक फ्लावर सा बनेगा। तो पहले मैं ये आपको ऐसे ही बना के दिखा रही हूँ। तो ये देखिए इस तरह से बनाया। अब इसको हाथ में ले लीजिए और इस तरह से पट्टी ऐसे उठा करके इसे ऐसे डिजाइन बनाते जाना है। इसको इसके ऊपर रखेंगे। अब जो दूसरी वाली पट्टी है ऐसे रख देंगे और फिर ये लास्ट वाली पट्टी ऐसे रख करके इसके अंदर से ऐसे लॉक कर देंगे। बन गया ना बढ़िया सा सुंदर दिखने वाली डिजाइन। तो चलिए अब recipe शुरू करते हैं। इसमें हमने एक कटोरी में लिया एक चम्मच एकदम बारीक कटा हुआ लहसुन, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, आधा चम्मच चिली फ्लेक्स और आधा चम्मच पिज़्ज़ा सिजलिंग। आप चाहें तो ऑरिगेनो भी डाल सकते हैं। और एक बड़ा चम्मच हमने बटर लिया है। बस इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है। ये देखिए, क्योंकि हम बना रहे हैं garlic bread, flower garlic bread बनने वाली है, जो कि देखने में बहुत ही बढ़िया लगती है और इस टाइम की ये एक वायरल recipe है, तो मैंने सोचा मैं भी ट्राई करती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से बढ़िया से मिला लिया। अब आपको क्या करना है कि एक ब्रेड लेनी है और ये जो garlic और बटर है वो हम इसमें ऐसे अप्लाई कर देंगे। तो जितना आप पसंद करते हो उसी हिसाब से इसमें परत ऐसे लगा सकते हैं। तो पूरी ब्रेड पे हमने अच्छे से अप्लाई कर दिया। अब हमें इसमें ऐसे कट लगाना है, तो मैं यहाँ पर दूसरी भी ऐसे ब्रेड पे ऐसे लगा के रेडी कर लूँगी। और ध्यान रखें, जब आप ये वाली ब्रेड की recipe ट्राई करें तो ब्रेड एकदम ताज़ी लेनी है, नहीं तो जो ब्रेड है वो जब आप इस पर इस तरह से डिज़ाइन बनाओगे, फ्लावर बनाओगे तो वो टूट जाएगी। ये देखिए इस तरह से इसमें कट लगाने हैं, जैसे कि मैंने पहले भी आपको दिखाया था। ये देखिए हमने यहाँ पर कट लगा दिया और सेम उसी तरीके से हमें करना है, हाथ में उठाना है और बस एक एक पट्टी को ऐसे ऊपर रख करके डिज़ाइन बनाते जाना है और बस बाद वाली पट्टी को ऐसे लॉक कर देना है। तो ये खुलेगी भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। और ये हमारी एक रेडी है, इसी तरह से हम बना लेंगे। तो मैं आपको दूसरी भी बना के दिखाती हूँ। बहुत ही सिंपल है, सिंपल सा इस तरीके से थोड़ा सा तिरछा कट लगाना है। वीडियो को अगर आप सही से देखेंगे ना तो आप बिल्कुल बना पाएंगे बहुत ही बढ़िया से। तो चारों तरफ से ऐसे कट लगा दीजिए और फिर बस हथेली में लेके इसे ऐसे फ्लावर का शेप दे देना है। ये देखिए कट लगाना देखना बहुत ज़रूरी है, तभी आप अच्छे से डिज़ाइन बना पाएंगे। ये लीजिए हमारे ये बनके रेडी है और इसको हम इसके ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च।
आप चाहें तो इसे ऐसे ही बेक करके खा सकते हैं, लेकिन मैं इसे थोड़ा सा पिज़्ज़ा टाइप में बनाने वाली हूँ। तो इसमें थोड़े कॉर्न भी डाल देंगे, तो ज़्यादा तो आप नहीं डाल पाएंगे, पर थोड़ी थोड़े से डाल दीजिए, देखने में अट्रैक्टिव लगेगा। आपके यहाँ कोई अचानक से गेस्ट आ जाता है और आपके पास bread रखी है, चीज़ तो फ्रिज में रखा ही होता है, तो फटाफट आप इस recipe को बना सकते हैं। ऊपर से हमने थोड़े से टमाटर के बीज हटा के ऐसे छोटा-छोटा काट के डाला है, थोड़ी सी मोजरेला चीज़ डाल दी, चिली फ्लेक्स डाल देंगे, साथ में ऊपर से थोड़ा से आरिगेनो और थोड़ा काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। ये देखिए काली मिर्च का पाउडर डाल दिया। आप चाहें तो आप इसे अवन में भी टोस्ट कर सकते हैं या फिर इस तरह से पैन में बना सकते हैं अगर आपके पास माइक्रोवेव नहीं है। तो देखिए दोनों को हम ऐसे पैन में रख देंगे। पैन को थोड़ा सा घी लगा के चिकना कर लिया और ढक करके बस हमें इसे चीज़ मेल्ट होने तक पकाना है। तो ये देखिए फ्रेंड, चीज़ भी मेल्ट हो चुकी है, नीचे से bread हमारी एकदम बढ़िया से क्रिस्प हो चुकी है। जब एक बार ये इस तरीके से सिक जाएगी यानी कि सेट हो जाएगी तो ये बिल्कुल भी इसका जो फ्लावर है वो ख़राब नहीं होगा, इसी तरीके से सेट रहेगा। ये देखिए आप चाहें तो इसे बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, बच्चे भी शौक से खाएंगे और घर में बना है तो हेल्दी भी है। तो आप इस recipe को अपने बच्चों के टिफ़िन के लिए ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही जल्दी बन के तैयार होता है फ्रेंड्स। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना, ट्राई कीजिएगा। Recipe कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।